इत्व परिच्छा प्रगट उठावे अपना भार बोज निवाहें साथ को और बोज मसनन्द भरतार और बोज मसनन्द भरतार ये तो पात्सा ही दिन की प्राणिस्व रक्षरा तेटने स्री महामती जी के दाम निर्देशिन इस किर्टन गरंद के परक्रिमे एक निर्देश दिया है कि जो सुन्दर साथ में अग्रगणी हों उनको कैसा होना चाहिए संसार में जिसको हम किसी बिचारधारा के फैलाव की बात करते हैं धार्म या संपरदाय के फैलाव की बात करते हैं तो उसका निर्देशक कैसे होना चाहिए ऐसे तो धर्म और संगपर्दा अलेग अलेग चीज़े है धर्म क्या है जो समस्त स्रिष्टी को धारण कर रहा है जब यह स्रिष्टी नहीं थी तब भी धर्म था अथरवेद के अंदर चवध्वे कांड का असाय बहला मंत्र होगा कह गिया है सत्य उत्वित्ता भूमी प्रत्त्मी किसे टिकी हुई है सत्य से टिकी है सत्य क्या है सत्यम जानम अनंतम रम जो सत्य है वही ब्रह्म है सांचारी साहिब सांच सो पाईए सांच को सांचे प्यार सांचारी साहिब परमात्मा क्या है? सत्य का शरूप है यदि आप सत्य का अचरन करते हैं तो सत्य आपकी सारी समस्याओं का समध्धान कर देगा कोई भी बगती संपर्दाइ चला देता है संपर्दाइ चलाना कोई बड़ी बात नहीं है आज जी समें देश में 1200 के लगभग संपर्दाइ है इसमें अधितर संपर्दाइ ऐसे हैं जो पिछले 200 सालों के अंदर जाले जिसके मन में जैसा होता है कुछ गरंत पढ़ लिता है और कुछ अनियायों को खड़ा कर लिता है उसके नाम से एक संपरदाय चल पड़ता है तुलसित आजी ने अपने गरंत में क्या का है जिवी पाखंड बिवाद से लुप्त भही सत गरंत हर बेक्ति जब सत को धकना चाहता है अपनी बात को थोपना चाहता है तो वहाँ से अज्यानता का अंदकार फैलता है और उस अज्यानता के अंदकार में संपरदायों की रचना होती धर में एक बिक्ष है धर में रोपिर बिक्ष की साखाएं जो क्या कहलाती है वो संपरदाय है जैसे आम एक फल है, एक आम की कई जातिया है, चोसा है, दसहरी है, केसर है, लंगड़ा है, कितने आम मिल जाएंगे, सैकड़ों आमों के जातिया है, जिस तरह से एक ही आम की कई जातिया होती है, उसी तरह से धर्म की व्याख्या करने के लिए, जो विचार धर्णाय बनती है, उसक इंद्रोन संपरदाय का यहाँ धर्म क्या है? स्ट्रीम ठ phrases जो कुछ एत में कहा है वह intend पीत क creeping डिन किसको करते है स्थिजञान को करते है स्थिजट पर्म यह स्थिजग धर्म है उ włain स्ये भampa ऊते है जैसे बैसरों संपुर्दा क्या कहेगा कि सालिग राम की पूजा करनी चाहिए यह हमारे परमात्मा है सिर्व संपुर्दा क्या है कि नहीं सिवलिंग हमारे लिए परमात्मा का सुरूप है सिवलिंग की पूजा करेंगे साली गराम की पूजा नहीं करेंगे वियत क्या कहता है न साली गराम की पूजा करो न सिवलिंग की पूजा करो क्योंकि अभियत सम्मत नहीं तो आपका ये एक बैसरों के लिए साली गराम की पूजा संप्रदाइक विचार है, धर्म का विचार नहीं है। दी इंधियाज सत्यम अकरोदो 10 कम धर्म एक्षणम और यह 10 आचरर है। जो शुरुत के कथन को मानता है, अस्मिर्ति, धर्म सास्त्र के कथन को मानता है, सदाचारी है, और अपनी अंतरात्मा की आवाज को सुनने का प्रियास करता है, उसकी अंदर उसको कहेंगे यह धर्म के चार लक्षा है, जदि कोई वेद सास्त्र को भी न माने, सदाचार का भ के अवाज आती, कि नहीं, ये काम गलत है, बले कोई देख रहा हूँ चाहिए, तो ये क्या है? सुध धरदे प्रेणगा देता है, कि नहीं, ये कारी नहीं करना चाहिए, उसको क्या कहा गया है? कि परमात्मा की किरपा से ये प्रेणगा होती है, जब उन्हें इस पाप की तरफ कदम बढ़ाता है तो एक बार अवस आवाज आती है कि नहीं तो ये गलत कारी करने जा रहा है इसको धर्म का लक्षण केते है संसार आज लड़ रहा है संपरदाई की विचारधाराओं के काराव सभी जग जगड़े हैं हिंदों में अलग संपरदाई हैं बारसो जातियां हैं कहीं हजार जातियां कहीं हजार संपरदाई कहीं जाते हैं मुसलिमों में भी बहतर फिरके की बात कही जाती है किरिष्यनों में भी अनिकों फिरके अनिकों संपरदाई किरिष्यनों में बोधों में, जाइनियों में हर मत बंत में साखा की उपसाखाएं बनती और बैश्रों में भी नचाने कितनी साखाएं रामानन्दीब नारायन को मानने वाले अलग है राम को मानने वाले अलग है किर्ष को मानने वाले अलग है नाम और कर्श में हम भी जहकड चलता है रामवाले काहिएंगे कि tara रिमार निर्मभ निर्भार्ग कोाईगे कि हम भड़े सबी कुपनेंब्रा काते हैं एक संपर्दाइक भीचारता है ये धर्म नहीं अब संदर साथ के लिए क्या कहा जाता है सोई सुहागिन धाम में जो कर्सी इतिरोसन तौल मौल दिल माफ़क देशी सुकसक सबन सोई सुहागिन धाम में वही ब्रमात्मा का लाने की अधिकारी है जो कर्सी इतिरोसन जो अपने प्राणेश्वर को इस संसार में चाहिज कर दे परमधाम को जान दे या संसार कहाँ बटक रहा है अज्यंता के अंदकार में संसार में किसी को पता नहीं है कि चौदर लोग का यह जो ब्रहमान्द है ऐसे ब्रहमान्द जैसे समंधर में असंख्यो पानी के बुलबुले उपते हैं डूपते रहते हैं इसे उत्पन हो रही है, फिर इसी मेविलीन हो जा रही है, वनुस इसका और छोड़ने ही जान सकता, निराकार के परे क्या है, ये कोई बताने वाला नहीं हुआ, ब्रहमसेश्टी का उतर दैतु क्या है, जो यह दर्सादे, कि हु मेरी वासना, तुम चलो अगम के पार, अगम पार अपार पार तहाँ है तेराका, इस निराकार के परे बेहत है, बेहत के परे अक्षर है, और अक्षर के परे अक्षराती थै, कभीर जी ने, सत्ति को दर्साया इस अंसार में, सब दर्वाजे खोजे कभीरे बेकुंट सुन ने सब देख्या, आखिर जाय के प्रेम कर्य तब जाये पाया अलेखा सब कुछ खोचा रामा नंजी से तिक्छा लेगा लेकिन उनके अंदर अक्षर की आत्मा है बैकुंठ से परे उन्होंने गती बनाई निराकार से परे गती बनाई इसके पहले क्या होता है अप्याकरित के सुख का प्रतिविम निराकार में पढ़ता है और बड़े-बड़े योगी जो ही हिमाले में कई-कई दिन की समाधियां लगाते हैं वो भी निराकार में जाकर उक जाते है इस निराकार महासुन से परे क्या है कोई नहीं जानता कोई बुल्यान एक खरफ कोई नहीं बता सिता कि जोड़े लगो कि इस ब्रहमांद और जो निराकार है उस अनन्त निराकार से परे क्या है वेद ने संकेतों में का लेकिन उसके अर्थ को कौन जानेगा जो समाधी अवस्ता में पहुंचा होगा रिसी होगा उह जानेगा बुद्धी से इसका अंकला नहीं किया जा सकता बुद्धी नौ भिचेश्टे वनुसकी बुद्धी तो एक सीमी दाइरा रखती बुद्धी से ग्रंतों को आपड़ सकते क्योंकि बुद्धी किसे बनी है माया से बनी कभिर जी ने क्या कहा है माया माहाथ कभिर जी ने क्या कहा है पाड़े मेरा तेरा कहा यह क्यों हुई मैं कहूं आखन देखी तू कहूं पोथी देखी तू पढ़कर क्या कह रहे हो और माई आजो देख कर काय रहा हूँ जो भीदी कल-कर इसी होगी, जो क्या करेगा? बादिमें बैठे गा, परणाम सत्य को सक्छादेगा जो बिद्वान होगा, वो क्या करेगा? ब्याकन पड़ेगा, और ग्रंतों को पड़ेगा, वेदसास्त को पड़ेगा, अर्थ लगाएगा. लेकिन स्वपन की बुद्धी से वो वास्तविक सत्य को जान नहीं संस्कता. इस दिये, डिस्यों ने भी क्या कह दिया? तद तो अभियासात नहीती, नहीती बिवेक सिती. संसार में ऐसा कोई पड़ाद रहे हैं, जिसे हम परमात्मा के सुरुप के तूलना कर से के. अब क्या करना है? इस माया के संसार में, हमारा उतर देत्व क्या है? अभी आपने सुना चोपाई, जो करसी इतरोसन सत्य का प्रकास करना. आजकल जो सत्य का प्रकास होना चाहिए, वो नहीं हो पा रहा है. क्योंकि उसमें किन चीजों के आउसकता पड़ती है, कुछ दिव ये गुणों के आउसकता पड़ती है. जो सुन्दर साथ का नित्यत्यत्य कर से के. इत उ पाधसाही दीन की इत प्रिप्षा प्रगट उठावे अपना भार बोज निवाय साथ को और मसलिन है सुंदर साथ को शुनर साथ को सत्य का दर्सन कर भार। कि इसको आत्म बेद काते हैं, इसमें आत्म बेद कात पर जिसमें आत्मा और पर्मात्मा के अर कोई लो इसको कहने वाला कोन है, स्वेमाक्षरतीत कावेस, इसको संत साहित में क्या कहा गया है, संद साहित में एक बात कही जाती है कि मकरतार की डोरी धराऊं निराकार से होने के लिए क्या है मकरतार की डोरी पकड़ना पड़ता है और सद्गुर्व वहां ले जाते हैं जो हन सलोक का दे से इसमें कोई राज सब छपाए ये मकरतार की डोरी क्या है प्रेम की दोरी है हमारी आत्मा का समंद उस अखंड धाम से हो और लेकों जागता है जिसको कतेब गरंतों में जोस कहा गया है और सास्त्री भासे में जिसको क्रियासक्ति कहा गया है ब्रह्म की कतेब गरंतों में उसको जिबरील कहा गया है संद साहिती में उसको जब्राहिल का गया है इसी के द्वारा कभीर जी ने बीजग का उतरन किया सुक्देव जी ने रायस का बरिणन कर निका प्रयास किया योगेश्वर से कृष्ष्ण ने गीता का जान दिया भगवान सीव ने उमा को महस्वर तंत्र में वानित परमधाम का ज्यान दिया इसके बीना कोई भी अखंड के बारे में कुछ भी नहीं बोल सकता क्योंकि माया की बुद्धी माया की ब्रह्मान का भड़न कर सकती है अब परमधाम का ये ज्यान आया वानि के रूप में ये सबके लिए एक उत्तरदाइत है बोजने बाहे साथ को और मसनन्द भरतार राजी की गदी क्या है संसार में एक गदी की परमपरे जल पड़ी है ज्यान के सिंहासन पर कौन बेटेगा आप देखिए इतिहास की गटना है एक अस्थान है सारदा पीट सरवग्य पीट कहते हैं एक ग्रंत है, संकर दिगविजयार्ख, उस ग्रंत का नाम है. अदि शंकरचार चलते हैं केड़ला से, सब को सहस्तार्त में पराजित करते हुए चले जाते हैं. जहां स्री नगर में आज जहां स्री नगर है, उससे कुछ दूरी पर पी ओके पड़ता है, जो पाकिस्तान में चला गया है, वहां एक सार्दा पीठे, उस सिंहासन पर वही बैठ सकता है, जो संपूर वेद सास्त्रों के रष्यों को जाउंता हो, और उस पर बैठने का सोभा जो उस पर बैठ जाएगा, इसका ताथ पर क्या है, उसके जैसा कोई देश में तो क्या पूरे संसार में कोई बिद्वान नहीं हो, वही उस पर बैठने का अधिकार रखता था, जान के सिंहासन पर कौन बैठेगा, जो उसका पत्र हो, पहले संक्राचारियों का चैन कैसे ह होता था, कासी में एक बिद्वत समिती होती थी, वह समिती तेह करती थी किस वेक्ति को संक्राचारी पत पर बैठाये जा, अज गल तो जिसके पास बाहू बल है, धन बल है, वो अपने जो तोड करके, जैसे राजनेतिक गतियां होती है, राजनेतिक पत होती है, उसी तरह स संक्रचारी का पद भी बट गया है मंडले सुरों का भी पद इसी तरह बट गया है हमारे सुंदर साथ में भी तो ऐसे ही होता है धर्म कान्यत्रत कौन करता है जिस पर ट्रस्टियों के कृपा हो जाती है वह ही उसमें युगता नहीं देखी जाती है जिस पर ट्रस्टि में इर्बान होती है महराज में इर्बान होती है उसको उत्रादिकार दे दिया जाता है बोज निभाए साथ को और मसनंद भरतार राजी की गदी क्या है राजी का सिंहासन का है उपर तले अर्षन कहया अर्ष कहया मौमिन कलूप ब्रह्मात्माओं का हिर्दे ही राजी का सिंहासन है राजी की गद्धी कहां बनेगी आपके हिर्दे में वो कोई ब्यक्ति नहीं दे सकता कोई ट्रस्ट नहीं दे सकता आपको अपने हिर्दे में अक्षरातीत का सिंहासन बनाना पड़ेगा और अपने हिर्दै में यदि आप राजी की सुबा को बसा सकते हैं, तभी आप बोज निवाहेसाथ को सुंदर साथ का बोज बहन कर पाएंगे सुन्दर साथ का बोजबान करने का ताथ पर क्या है माया के अंदकार से परे ले जाकर उनको परमधाम की पहचान कराने का ये उत्तरदाईत सबसे बड़ा है जब सिरे जे बेल गाड़ी पर बैठ कर जा रहे थे तो क्या किरिंतन उत्र था दोरी रामा मुके तारी धुसरी वाटिटे विस्मी रे गाड़ी भार बढ़ी ये तीले धरती है सुन्दर साथ कितने बैठ गए हैं अधिक संख्या में कि गाड़ी के पहिए रेत में धंसते जा रहे और बोज के कारण बैल हाफता रहता है गाड़ीवान क्या करता है उस पर सुए दसा देता है जब बैल से चला नहीं जाता तो इसका असे क्या है गाड़ीवान कौन है? बिहारी जी मराज जो गादी पर बैठे बैल कौन है? जिसके कंदे पहर घा हो गए बैल है? मिराज सब सुन्दर साथ का बोज ढोरे बैल हाफ रहा है लेकिन उसको तो पहुंचना ही पड़ेगा जहां तक उसको पहुंचना है चाहें कितने सुए मिले चाहें कितने भी कष्ट हो सब सुन्दर साथ का बोज उठा कर उनको ले चलना है इसी समझ में किरंतर उतता है कि आए बैल तू अपने घाउं की परवान कर भले ही तेरे कंदे में घाउ हो गए है क्योंकि चांदी का बोज ढोते ढोते गाड़ी खिशते खिशते तेरे कंदे में घाउ हो गए है चला भी नहीं जा रहा है तु आप रहा है तु कुछ कहने सकता तु सकीन बुलाए रहे तु बोल भी नहीं सकता गाड़िवान तो बैठा है अराम से बैठा है वो तो सुय मारेगा जाहरी गदी मिली है भिहारी जी को पातीनी गदी मिली है मिहराज को करन्तन में एक प्रक्रन आता है लड़ फिर के जुदे वे देने मसनन बैगंपरी प्रु आला के दो बेटे एक नसली और एक नजरी नसली बेटे को ने बिहारी जो बंच से वे जिनको बालभाई जाई से आज कल के ट्रष्टी समाझ लेजिए उनके किरपास से गदी मिल जाती है लेकिन न उनके पास न ज्यान है न भक्ती है न सिष्ट अचार है न प्रेम है कुछ नहीं है गादी पर केल बैठे और गादी परंपरा के सुरुवात कहां से होती है देखिए प्रचेन धर्म सारस्त्र में ऐसा क्या लिखा है कि जो राजा के सिंगासन पर बैठता है उपर महत्मा का प्रतिनित होता है और वो जानते है कि दुरुधन अत्यचारी है ये मेरा जो धितराष्ट है मेरा अपू ये मोह से ग्रसित है ये चाहता है कि कोरों को राज मिले और महाभारत के युद का जानते है कारण को नहीं, दितराष्ट का मौव, आप दुर्योधन को कह सकते हैं, सकुनी को कह सकते हैं, ठीक है, दुर्योधन, सकुनी, दुसासन, सभी दोसी हैं, लेकिन मौल दोसी को नहीं, दितराष्ट, जिसको गदी चाहिए, जिसको दिखाई कि अंखों से अंदाया लेकिन गदी कामों कि सिंहासन का इस्वरी मुझे चाहिए और विष्ण पितामा चांते हैं कि अत्यचार हु रहा है उनका हिर्दय पांडूं से जुड़ा है लेकिन अपनी बचन में बदे हैं कि जो इस इस इंहासन पर बैठे का हाज तिनाफुर के मैं उसकी रख्चा करूंगे तो आज भी समाज किसको मानता है गादी को मानता है अब ही आप इस प्रक्ण में आगे सुनेगे कि जो उसका उत्तरदाइत कौन भाहन करेगा उसमें क्या-क्या गुड़ों ने चाहिए यही बाते इस प्रक्ण में बताई वही धर्म है और धर्म का ज्यान किसको होता है धर्म से तत्तम नितम गुवाया जो परम गुवा में परवर्म का सक्षातकार करते हैं उनको धर्म का पूद होता है और धर्म के निर्देशन का मार्ग वो उठाते हैं कि सारे समाज को बोज निभाएं साथ को और मसनंद भरत राजी की गद्धी क्या है ब्रमात्माओं का हिर्दे ही राजी का सिंहसन और सुंदर साथ का बोज क्या कि सबके हिर्दे में युगल सरूप की छपी बसा दीजिए ये सबसे बड़ा बोज होता है उस गादी पर बैठने का दाद पर गादी पर बैठने का दाद पर क्या जिस पिचा डिया, वीर के फूल, इस पर रख दिये, और समरपण का तकिया रख दिया, यही तो सिंहासन है, यदि आपके पास है, तो आप अपने हρ trata लेगiform को सिंहासन बना यहे, आप अपने एहते हैं कि सिंहासन पर अक्षरातीत को बसा लिचे तो सुंदर साथ का बोच आप उठा पाएंगे, नहीं तो नहीं उठेगा अभी मैं कह रहा था, भीस्न पितामा का जदे मुह नहीं होता, तो इमा भारत का जुथ नहीं होता वश्न पितामा का जो सिधान्ध था कि सिंहासन की मैं रक्षा करूगा, धरम की रक्षा नहीं। उन्हों के मुख से बचन दया दिया तो उसी को उन्होंने धरम माना, यह उव्हीं सबसे बड़ी भूल होता है। आज भी यही होता है जो किसी अस्थान से जुड़ा होता है उस होता है कि हम इस अस्थान से जुड़े हैं तो उसी अस्थान को प्रात्मिक्ता देंगे वाणी क्या करती है उसकी प्रात्मिक्ता ने हमें किस पर चलना चाहिए जो अक्षरातित का कथन है अक्षरातित परम सकत इस यह वाणी के कथन के विपरीद किसी का भी कथन माने नहीं हो सकता चाहे हो कितना भी व्यक्ति प्रभावसाली के होना अब क्या कह रहे हैं यह जो पाथसाही दिन की सो गरीबी से हो दिन की पाथसाही गरीबी कार्थ क्या होते है बिनम्रता एक दिन किसको कहते है धर्म का स्वामित धर्म का स्वामित चलाने के लिए पहला गुर क्या है बिनम्रभा ये चू पत साह इदीन की सो गरेबी सहो और स्वांत सबुरी बिना किन अपविको ये तीन चीज़े है गरिबी बिनम्रभा स्वांत electr Salini bibus संतोस, ये तीनो अलोगे कुने है आजकल बड़ा किसको माना जाता है, जिसके पास बहुत अधिक धने हैं, जिसके पास सिसों की बहुत बड़ी संख्या है और जिसकी बहुत अधिक प्रतिष्ठा है, कि अमुद गादी पर बेठी हुए हैं, अमुक अस्थान के अधिपति हैं कोई भी बेठी किसी अस्थान पर बैठ कर अधिपति तो हो सकता है लेकिन धर्म का सिंहासन उसको नहीं मिलेगा वो जने भावे साथ को और मसनंद भरतार मैंने पहले ही कहा कि उत्र अधिकारी होने की सर्थ क्या होनी चाहिए मसनंद भरतार राज जी की गदी उसको मिलनी चाहिए जो मही राज को मिले बिहारी जी को नहीं बिहारी जी तो जाहरी रुई की गदी पर बैठ गया थी आजकल रुई की गदी का मत्त हो गया है बातिनी गादि, जो आत्माव का दिल है, अर्ष तुम्हारा मेरा दिल है, इता आई करू अराम, सेच भिछाई रुच रुच के, यही तुम्हारा विस्त्राम, इस तिये, चाहे मेराज हूँ, इन सभी ने अपने धामिर्दे मेरा प्राने स्वार को बसाया, उनके हिर्दे में धनी के चरन कमल पड़े, थे मारिफद के जिशेतों सब के साथ राजी का सनंदे, जब राजी की सुभा उनके धामिर्दे में भी राजमान हो गई तो उनके बताएं, रे मार्ग बर साप सुं उन्होंने क्या किया? उन्होंने पूज निवाए शाथ को, सुन्दर साथ का बौझ भाहन किया. अन्था, यदि आप अपने हिर्दे में धनी की शुभा नहीं बसाएंगे. आपको वानि की परस्रधा नहीं होगी. आपके अंदर खुद वानी पर इमान नहीं होगा, तो सुंदर साथ को आप क्या पताएंगे, कि आपकी आत्मा की जागनी कैसे होगी. देखिए, तीन महान गुण हैं. बिनम्रता, यह जो पाथ साही दीन के, सो गरेबियों से होगी. जानते हैं, जिस बिक्ष में जितने फर लगते हैं, वो, बिक्ष उतना ही जूका होता है, उसकी डालिया जुकी होती है. आप मुर्के को देखते हैं, नीचे खाएगा तो किस तरह से अकड़ा रथा है. ज्याने की पहचान क्या है? बेवेकवान की पहचान किया है कि उसके अंदर सबसे अधिक बिनम्रता होती संसार में सबसे बड़ी करांती किसने की जो सबसे अधिक बिनम्र हुआ उसने संसार में करांती कर दी महाभीर स्वामी को देखिए तबस्या कर रहे है एक हल किसान आता है वो पूझता है, वो हल वहाँ था कि मेरा बैल किदर गया? माभीर स्वामी मौन बृत में है वो कैसे बोलते हैं? उसने क्या किये कि लकडी उनके कान में ठोक दी कील ठोकने से उनके कान से खुन बहरा है लेकिन कूफ नहीं कर रहे हैं आप बताईए, उनकी जगह आप होते तो क्या करते हैं? आपके कान में कोई किल ठोके और सांती से बैठे हैं कुछ नहीं बोल लें इस में मृता को कमजोरी नहीं समझा चाहिए महान कौन होता है? आप देखिए हर्याना के जाट लोगों को देखे हैं ना? काहतर तरह की बात कही जाती है एक सब्द कड़वा बोलेगा तो दूसरा चार सब्द बोलेगा दोनों लड़ेंगे, जरा सी बात बात एक बार पेपर में दिया था एक खेत में पानी चलाना था एक पिता के दो बेटे थे और दोनों भाई अलग-अलग रहे थे वो जो पिता था, एक बेटे के साथ रह रहे थे दोनों में जगड़ा हो गया कि पाने खेत में पानी मैं चलाऊँगा बाप बेटे ने मिलकर अपने भाई और बेटे को माग रहे थे किसलिए? अरे बाई एक दिन के बाद पानी चला ले थे तो क्या नुक्सान होता? ने मेरे कहने कहसे क्या है? बिनमरता महांता की परचायक होती है लेकि बिनमरता कार्थ है ऐसा नहीं समझना चाहिए कि उधर चाइना भारत पर बार करे अरखे के की नहीं, आप लूट ले जाहिए जितना लुटनाओ या पाकिस्तान भारत में धखलन अजी करे और सेना के सहने कहेंगे की नहीं जितना लूटना हो ले जाओ, हम तो कुछ नहीं करेंगे क्योंकि हम बिनम रहें बिनमरता की परिवासा यह नहीं थे कि उसके कट बच्चनों को बिना ब्यतित हुए सहन कर ले। यदि आपने सहन की करने की छमता है तो समझ लेजिए आपने संसार को जीतने में एक बोर्ड बड़ी महारत हासिल कर ले। कि उसके टो मानुव की कमजोरी है, किसी भी प्रणी की कमजोरी है। मन के हरिया मन के जीतेजीत पारभ्रम कुपाईया अब सूचिए है अब सौचिए, मन हमारी इंद्रियों कर आजाए हम इन इंद्रियों की वशिभूत होकर अपने आतमिक सक्तिकों तो खोते रहते। कुर रूप देखना कुंढ़ फरूप देखना चाहतीए met reconoc不錯 कान्मधु ने सुनने के असिक बन चुके हैं और सका सुगन्द ले लेणा चाहती है संसार के सारे सुखों को इन पांच विश्व को पाने के लिए मन ब्याकुल राता एन युदे हर भैकति इन पांच आँस मैंन को जीता तो सारे संसार को जीत सकता है मन जी जीते जब जीत întे अगजीत सक्टड़ को देखिये, जीघ बुद्ध को देखिये, संकराचारी को देखिये, देनन को देखिये अपने समाझ में जिन जिन παरमन्स को देखिये समाज उनके कहने पर क्यों चला वो अपने साथ चार-चार बाड़िगार नहीं रखते थे परमांस महाराज सी रामृतन दाज जंगलों में अकिले भरमण करते थे कोई भी परमांस होता है अकिले भरमण करता है क्योंकि सिंग तो हमेंसा जिसने अपने मन को जीत लिया है, संसार में इसको कौन पैदा हुआ है, मारने वाला बुद्ध के सामने देवदत एक भयानक हाथी छोड़ देता है, सराप पिला कर बुद्ध सामने से हाथी को देख रहे है वो हाथी था किसी को भी कुचल कर मार सकता था, सामने आता है और जानते हैं, योग में एक सिद्धी होती है मैत्री, करुणा, मुधिता, उपिक्छा मैत्री भावना में आप मन को रूख दीजे तो उसका बैर समाप्त हो गया बुद्ध ने अपने आत्मबल से मैत्री भावना की और हाथी के अंदर के वैर को समाप्त कर दिया हाथी चर्णों में गिर पड़ा देवदत बुद्ध को तिरंदाजों से मरवाना चाहता है जो भी बान धनुर्दर छोड़ते हैं बुद्ध के चर्णों में आकर गिर जाते हैं बुद्ध के उपर कोई असर नहीं पड़ता अंगलिवाल मारना चाहता है बुद्ध की मैत्री की भावना इतनी प्रवल है कि उनके हिर्दे में निर्विकारिता है बुद्ध सुपने में भी किसी का बुरा नहीं सोच रहे हैं विश्यों से परे हो चुके हैं तो ऐसे बेक्त को कौन मार सकता है देवदत सारे प्रियास करके भी बुद्ध को मार नहीं पाता है एक तरफ बुद्ध क्या है उनकी सुरक्षा के लिए कोई नहीं है माँ को कहा था है कि देखो यदि तुमने यदि साम तक कोई और नहीं मिला तो तुमारी गर्दन काट कर तुमारी अंगलियों की माला बना कर पहनूंगा और वो अंगलियमाल भी बुद्ध के चड़ों में अत्मस्तक हो जाता है कौन से सकती है बुद्ध के पास यहीं मैत्री की सकती है यदि आप का कोई अहित करना चाहता हो आप किसी के भी अहित की भावना ना रखिए आप पर कोई पत्थर मारता है आप सहिंसिलता लाइए मुहमद साब को कोई बढ़िया कुड़ा फेकती थी लेकिन मुहमद साब के मन में घ्रना पैदा नहीं हुए तो परिड़ाम क्या हुआ आज मुहमद साब को दुनिया जानती है माभेट स्वामी को गाली देने वाले कभी महान नहीं बने बुद को संसार जानता है दयानन्द को संसार जानता है क्योंकि दयानन्द ने सबकी गालियां खाई जवदा बार जहर दिया गया लेकिन जो जहर देता है उसको भगा देते हैं कि तुम नेपाल भाग जाओ जिस जहर से उनका देहन्त हुआ उस जहर देने वाले रसो ये जगनात को उनने जगनात को उनने जगनात तुम अभी पैसा लो और भाग जाओ नेपाल नहीं तो लोग तुम एकष्ट देंगे कितना महान है वो बेक्ति आप होते तो क्या करते इसको पकड़ो और इसको जेल में डिलाओ फासी दिलाओ लेकिन वो दयानन्द है सचमत दया का आननन्द है यही तो मानता होती है आपके अंदर कितनी बिनम्रता है दन कमाकर अकेले खाने वालों को कौन पोचता है दुनिया में एक से एक अच्छे खाने वाले होंगे लेकिन याद रखिये रंतीदेव को दुनिया जामती है जिन्छोंने कई दिन भुखो रने के बाद अकाल पढ़ा था राजा रंतीदेव ने कई दिन भोजन नहीं किया था एक दिन भोजन मिला तो जैसे ही भोजन करने आए कोई भिख्चु का गया उन्होंने पानी पी लिया कि अभी से हो और स्वांत सबुरी बिना कभू नपावे को सांती है संतों से संती कब मिलेगी अपनी आत्मा में इस्थित होकर जिनों ने उस्चतानन्द पर ब्रह्म का सक्ष़तकार किया होता है कि उन्हें के पास सांत होती है और किसी के पास संती नहीं होती है याज जिवलक अपनी पत्ने मैंत्रेई से करते हैं कि देखो मैत्रे मेरे बास जो भी धन्य तुम इसको बांट लेना तुम दोनों दो उनकी पत्निया है मैत्रे ही करती है कि पती यह बताइए क्या कि इस दंसे मुझे संती मिल जाएं कि जो आप देना चाहते है याजवलक करते हैं कर नहीं जदी सारी प्रतिवी को हीरे मोती आदर रतनों से भर कर किसी एक बेक्ति को दे जाएं तो भी उसको संती नहीं मिलती है उन्दी का आप उसकी सुभा में डूप जाएं, तभी आपको सांती मिल सकती है, अनिता, सांती और सुख, सासवत सुख ना किसी को मिला है, ना कभी मिल पाएगा, कफिल जी तो डंगे की चोट पर कहते हैं, कि स्रिष्टी में, जिसने परमात्मा की प्रेम में अपने को नहीं लगाया, उसको ना कभी सांती मिल सकती है, ना कभी मिलेगी, ना कभी उसको सुख मिला है, ना कभी मिल पाएगा, इसलिए, बिनम्रता, सांती और संतोस, आजकल इतना दिखावा हो गया है, आप जानते हैं, कुम्बे में देश के सभी पंपोगिस, बड़े-बड़े सभी महाराजी क में पथे होते हैं, कहां प्रधर्षण कि का होता है, कि खिस महाराज के जैकारे लगाने वाले जादा है, भाड़े पर हुआएं स्वेखा कुर सीब्ना लिया जाते है, और इस अधिक तर जुमत फ़ादिस होते हैं जानते हैं किस पर चलते हैं, उनकी ऑषा उनके निकलती ह किये दिखाते हैं, किसी भी इसमृर्य मुन्हें निखा है कि सन्यासी को किसका सिंगार इसका सिंगार है? ये तो राजाङूं का सिंगार है, सन्यासी के लिए एक छら और चावर नहीं है, उसके लिए तो करतल भिक्षा तरुतल वाज है बुद्ध को देखिए पैरों में खणाओं तक नहीं बुद्ध ने जब सन्यासलिया अपने राजसी वस्तर उतार दिया अपने बालों को काट राला अपने वस्तर अभुसल सब दे दिया और जीवन ने कभी पैरों में फकृष एक नहीं था नंगे पैर मौभीर सवामी त अपने वअश्तर तक रतार दिया बुदध का जन्मा होता है छोता है बृञ्च के नहीं बुदधत्व प्राप्त होता है बृज्च के नहीं तन भी छोड़ा बृक्चों के नहीं आज बुद्ध की पुजा करने वाले कितने हैं, एक दो नहीं, करुणों की संख्या में हैं, यदि भगवान बुद्ध भी वाजी दली साह की जीवन भीताते हैं, तो उनको कौन ही आद करता हैं, मनुस्की महांता किसे होती है, आइस्वरी से नहीं, जैसे मैंने अभी आपको उदार दिया, कि कुम्ब मेले में जब देश के सभी संपरदाओं के महनत अचारी कठे होती हैं, तो एक होड लगी रहती है, कि कौन कितनी सान सोकत से रह रहा है, उनके जो टेंट होते हैं, उसमें भी सभी सुबधाई होती हैं, जो एक इसी राजा महराजा को, कुरणपती को पती है, वो सभी वातानों कुलित होती हैं, रहने का सब कुछ ठी, वैसे ही होता है, तो ये बड़पन की निसानी नहीं है, आप देखेंगे, सारी बातों को छोड़िये, सुंदर साथ को सिखाफन देने के लिए, सिरी जीने ऐसी लेला की, कामा पाड़ी से उदेपुर कितने दिन भूख का सिवन करना पड़ता है, मंदसौर में सब सुंदर साथ के साथ पहुंचते हैं, आठ महीने भिक्षा के अन पर ग्राण करना होता है, जिनके एक असिरवाज से पन्ना की धरती हीरा उगलने लगती है, वो अक्षरातीत का जो सुरूफ है, भिक्षा में म इमान और इसक्र, आत्मिक सुख प्राप्त करने के लिए, एक पंख है इमान का, एक पंख है प्रेम का, अटूट बिष्वास, अटूट समर्पन के साथ राजी के प्रति प्रेम हो, यह हमारी सब से बड़ी संपत है, ऐसा नहीं कि हमरे पास दस गाडियां है, पंदरा बिस पाजसाही दीन की सो गरीबी से होई, और स्वांत सबुरी बिना कभो न पावे को, देखिए, यह तो यह खोड है, यह कोई ब्यक्ति, साधान सी गाड़ी में चलता है, तो क्या कहते है, यह चोटे महराज है, और जो बड़ी गाड़ी में चलता है, उसके आगे पीछे कई लोग रहते हैं, आज कल की संकरचारी को भी देखिए, जो आदी संकरचार थे, वो पैदल चलते हैं, बाद में राजा ने, सुधनवा राजा ने उनकी बेस्था कर दी, पाल्की वगारा की बेस्था कर दी थी, सुरक्षा के लिए, अन्य था, सोलत साल की उम्रे में, वो मन करना ही कर पाए, कभी वो केरला में होता है, कभी असाम में होता है, कभी कस्मीर में होता है, पैदल चलता है, संकरचार ने, कभी सुख की कामना ने की, बुद ने, बुद भी चाहते हैं, तो अपने, महल से कुछ भी मंगवा सकते थे, लेकिन नहीं, जब अपने घर जाते ह यह सुदराज से मिलने के लिए क्योंकि उसको सांती देनी है उनके पिता आते हैं सोचते हैं कि सिधार्थ लंबे समय के बाद मिला है राजमल में अच्छा भोजन कराऊंगा एक भिक्षा में एक फल मिलता है और बुद उसी को खा करके कहते हैं कि नहीं आज तो मैंने भोजन कर लिया कल करूंगा सुदर्शतोन को लगता है कि मेरा बेटा जो कभी राजा बनने के लिए था आज भिक्षा मांग रहा है बुद क्या कहते हैं कि यह तो यह हमारी परंप्रा ही है जो बुद्ध होते हैं, वो भिक्षाप पर ही गुजारा करते हैं बुद्ध कहने का ऐसे क्या है? जो सन्यासी है उसके लिए माया का सुख महत्वपुर्ण नहीं है उसके लिए महत्वपुर्ण क्या है? भरत्री यहरी ने बहुत अच्छा बढ़न किया है जो अपने बहुत है देहरे जिसका पिता है, छमा जिसकी माता है, सत्य जिसका मित्र है, सांते जिसकी पत्नी है, दिसाय जिसके अवस्त्र है, हाथों का सिरहना ही जिसका तकिया है, नदियों का बैता हुआ जल हिसका जपे है, बिरिक्चों से घर हुआ जो फल है, वो भोजन है, या बिना मांगे को जीत चुका है ऐसे बिक्ति को कभी भहे नहीं होता, चक्रवर्ती सम्राठ तो भहे से ग्रस्त हो सकता है लेकिन ऐसा सन्यासी कभी भहे से ग्रस्त नहीं होता इस जैसे चक्रवर्ती सम्राठ की गरिमा होती है उससे बड़ी गरिमा उस परिवराठ की होती है, जो संसार का कल्यार करने के लिए अभय हो करके बिचरता है मौत भी उसको डरा नहीं सकती है मौत तो उससे डरती है क्योंकि उसने मृत के स्वामी परमात्मा को अपने हिर्दे में बसा लिया है जो अनंत प्रमांडो के स्वामी परमात्मा को अपने हिर्दे में बसा लेता है उसको किसी से डरने क्या हो सकता नहीं नहीं कभी किसी को डराता है नहीं कभी डरता है क्यों उसके लिए सरीर का कोई मात तो नहीं होता सरीर को तो धारन किये रता है संसार के कल्यान के लिए इस ये वाणी क्या कहे रहे है? ये चो पाजसाही दिन की सु गरीबी सो होई और गरीबी, सांती और संतोस संतोस किसको होगा? देखिए कभीर जी ने बहुत अच्छी बात कही साही इतना जीदिये, जामे कुटुम समाए मैं भी भुखा न रहूँ, साधू न भुखा जाए कभीर जी, देखने के लिए क्या है? जो लाए का काम करते हैं, जो कुछ मिलता है, आधा मात्माओं को खिला देती है और आधे में, रुखा सुखा खाए के ठंडा पानी पी, देख पड़ाई, चूपड़ी, मतलाल जावे जी कभीर जी के पास धन संपता नहीं है, लेकिन उनके पास जो ज्ञान है उस ज्ञान के सामने कौन ठाड़ता है? आप देखिए, अक्षर की पंच वासनाएं हुई है, कभीर जी, सुकदेव, विष्णु भगवान, और संकादिक, और संकर जी लेकिन जो जान के जिस्टे देखा जाए, तो कभीर जी ससरुप तक का वड़न कर देती है, किवल तक का वड़न कर देती है जा घर में अबलावसे बही प्रेम के पूर, कही कभीर सुनू भाई सान तो, वह घर मस्यदू ससरुप तक का वड़न किया, तो किवल कभीर जी ने किया संकर जी महिस्वर तंत्र में परमधाम का लक्ष लेते हैं, लेकिन सारा वड़न किसका कर देते हैं, कोई बलब्रहम का सुकदेव जी कहां तक कर वड़न करते हैं, सबलिक के महा कारण में होने वाली राज का कहने का प्रियास करते हैं लेकर पूरा वरणन नहीं कर पाते हैं भागवद का रणन को तो कुछ भी पता नहीं भागवद कार्न ने तो क्या लिखा है वेक रिटrankी त żyजाङों भपरजबदू चीदम विष्रों स्रव्रुद्वन वी उसीदानमी तो धन्वान है, कईयों के बारे में तो मैंने सुना है कि कोई साल होती है, तो एक बारे ही ओड़ती हैं, दुबारा नहीं ओड़ती है, एक हपते की भागवद की कथा सुनाने के 25-25 लाख रुपे लेते हैं, वो राजाओं की जिंदिके जी रहे हैं, लेकिन भागवद की भागवद के रहस्यों को कहने वाला, जिसने महारास का बड़न किया, वो सुक्दे नंगे पाओं हैं, उनके पर कुछ नहीं, कोई संपदा नहीं, किसी के घर खड़े हो जाते हैं, बिक्षा में जो मिल जाता हैं, वी गरन कर लेते हैं, सुक्दे को देख हो तो उनको कौन पूछेगा, आजकल किसकी पूछ हो रही है, जिसके पास बड़ी-बड़ी गाड़िया हैं, किसी बेमांत के पास जाएए, उनके गाड़ी बहुत मंगी-मंगी होती है, उनका जीवन का ठाट बाट अलग होता है, उसी से मापा जाता है कि ये इतने बड़ महारा चाहें लेकिन अध्यात्म क्या गयता है यह जो पाधसाही दीन की गरीबी से हो और स्वांत सबुरी बिना कभू न पावे को किनू न पावे को आपके पास सांती नहीं है सांती तम मिलेगी जब आपका हिर्दय प्रियतम का सिंगासन बन जाएगा संतोस सबसे बड़ा धन क्या है गोदन गजदन बाजदन और रतन धन खान जब आवे संतोस धन सब धन धूल समाँ जिसके हैं में संतोस आगया जिसने सारे संसार के संपदा को तिल्वत समझ लिया तिनके के समान समझ लिया जो अपने आत्म स्वरूप में इस्थित हैं वही तो संसार को पद प्रदर्सन देगा आजकल तो अध्यात्म के नाम पर अनर्थ हो रहा है द्वारिका में एक मंदिर है भेंट द्वारिका जदी आपके पास पैसे नहीं हो तो भगवान दर्सन भी नहीं देंगे आज के भगवान भी पैसे पर ही दर्सन देते है आज एक लाक रुपया दो लाक रुपया लेकर जाएए तो तिरुपत मंदिर में वी आईपी एक वी आईपी होता है तुरंत आपको उस मारक से दर्सन करा दिया जाएगा यदि आप गरीब हैं तो एक किलोमीटर की लंबी लाइन में लगे रही है जब नंबर आएगा तो दर्सन मिलेगा नहीं तो आई से खड़े रही है यदि भगवान के द्वार पर भी पैसे का मुल यहो गया है तो आप सूचिए वो कैसे भगवान है परमात्मा के लिए तो कहा गया है भरत्रियरी वेरा के सितम में कहते हैं तो उन समराटों से क्यों मिलना चाहता है जिन से मिलने के लिए जाने पर उनके दौरपाल कहते हैं कि महराज अभी विस्राम कर रहे है तो इन समराटों के समराटों सज्दानंद परमात्मा को अपने हिर्दय मंदिर में क्यों नहीं देखता है जब चाहे तू ध्यान करके देख सकता है जब चाहे तू उन से बाते कर सकता है और उन से मिलने के लिए कोई रोकने वाला नहीं है गीता क्या करती है इस्वराइ सर्व भूतनाम हिर्दे से तिष्टत अर्जुन ये अर्जुन परमात्मा सभी प्राणयों के हिर्दय मंदिर में रता है हमसे बहुत बड़ी भूल हो जाती है कि हम अपने हिर्दय में अनन्त ब्रह्मांडों के स्वामी को देखना नहीं चाहते सबसे बड़ा धन हमारे पास क्या है जिस पर ब्रह्म ने अनन्त सिरिष्टी बनाई है आप देखिए इस प्रतिवी पर कितना हीरा होगा कितना सोना होगा समुद्र में कितने मोती होंगे किसी एक ब्रति को तो नहीं मिलते किसी के पास 200-400 हीरे के टुकड़े हो जाएंगे तो करोड़पती, अरगोपती कर लाएगा बहुत धन्वान कर लाएगा मैं कहता हूँ प्रतिवी जैसी असंख्यों प्रतिवियों को जिसने बनाया है वो सबके हिर्दे मंदिर में बसता है उसको पा लेने के बाद जो असीम सांती मिलेगी तो वो क्या होगा? जो सरूप में इस्थित हो जाएगा उसको संसार पथर मार रहा है तो भी मुस्करा रहा है फुलों के हार चड़ा रहा है तो भी मुस्करा रहा है जो अपने सरूप में इस्थित हो गया उससे बड़ा धन्वान कोई नहीं जो संसार के प्रहारों से बिछलित नहीं हो रहा है उससे बड़ा महान कोई नहीं इस्टिय धर्म का नेतरत्य तो किसको मिलता है ये जो पादसाही धीन की सु गरेबी से हो और स्वानसबूरी भी ना किन हो न पाएको और ब्रम्सिष्टियों के लिए कहा गया कि हमें तीन संपदा को गरंड करना है इन तीनों के लावा जो सबसे बड़ी इन तीनों के लावा जो संपदी है उँ मैं और कह देता हूँ इसक और इमान स्री महमद कहें इमान इसक के सुक्र गरीवी इन भी दिरुहें दोस्ती है कि प्यार कर सके तो क्या राची ने क्या कहा है हमारी संपदा क्या है इमान, इसक, सुक्र, गरीवी और सब्र सब्र अभी आपने संतोष सुक्र सुना गरीवी बिनमरता जो तीन चीज़े कहीं इसके साथ दो और जीज़े जोड़ दी है राची ने और वो सब के पास होने चाहिए राची के प्रती हमारे इर्दे में अटूट इमान होना चाहिए अटूट प्रेम होना चाहिए सुक्र हर बंधन धन्यवाद दीचिए संती आपको कम मिले गी आप असांत क्यों होते हैं आपको चिंता लगी रहती हैं कि अगले साल का खर्चा कैसे चलेगा सारी फसल तो ढूब गई हमारा बिजनेस चोपट हो जाएगा हो गया हमारी नोकरी चले जाएगी इस ते आप असांत रहते हैं आप सुचिए आप कितने भागी साली हैं कि आपको परमधाम का ज्यान मिला है उस ज्यान को ग्राण करके अपने हिर्दे में धहरी से बैठे रहे है समुद्र के किनारे आप खड़े होंगे तो क्या होगा समुद्र की लहरे आएगे ऐसा लगेगा कि आपको खीच करके बहा ले जाएगी लेकिन यदि अपने अपने पेर को जमाए रखा लहरे आएगे आपके सरीर को चोखर करके चली जाएगे आपको बहें गिरे आपके पास अटूट समर्पन का बल ये अटूट इमान का बल ये तो माया क्या करेगी अप धनवान है गरीब हो जाते हैं, कोई चिंता नहीं आप सोचे कि आपके हिर्दे में कौन रहता है जो अनंत प्रमांटो के स्वामी अक्छर का भी प्रियता है वो आपके हिर्दे मंदिर में रहता है और कहता है कि एक बार मच को पकारो मैं दस बार चिची करूँगा तुम मेरी तरफ ही यदि चलो तो मैं तुम्हेरे दौड करके तुम्हारे पास आऊँगा ऐसे प्रियतम आपसे प्रेम करता है और फिर भी आप असांत रहते हैं दुखी रहते हैं देखिए आपको राज चलते कोई बेकती गाली देता है अब सब्द कहता है तो ब्यथितना हुई है आपकी सहन सेलता है एक दिन आपको महान बनाएगी जो भी संसार के मापूरस हुए है उन्होंने संसार के कड़वे बचनों को जहला है संसार के पत्थरों को जहला है मुस्कराते वे जहला है और जो पत्थर खाने पर भी गालियां खाने पर भी मुस्कराई समझ लेज़े उसको हराने वाला कोई समसार नहीं इसलिए धर्म का नित्रत किसके हाथ में है वो नहीं जो अपने साथ अंगरक्षक रखे हैं और जो कोई बोले उसको पिटाई कर दे तो भले ही करुण पत्ती होगा भले ही उसके पास बहुत बड़ा आस्रम होगा भले ही करुणों की के बैक वैलेंस होंगे लाखो उसके निय कोई कर द्या होगे उसके लाङना का भुड़ा ले होंगे आप्सके लंगन कोन है बुद्रमाहन है द्यानन्द मान है संकराचारी मान है जितने प्रमांस हुए हे ओMom warriors Rang अण ओच को देख है हम संधरसाथ तो आज एक भुमते इं उच्छी ट्रेनों में कूमते हैं अछी का नहीं तो बताइए, जिसके हिर्दे में प्रितम बास कर रहा है, जो मस्ती में आते हैं, तो जिसको कह देते हैं, कि बोल तो क्या चाहेगा, क्या देखना चाहता है, होजगोसर देखना चाहता है, फुल बाग देखना चाहता है, नूर बाग देखना चाहता है, देख ले, वह परमान्स पैदल चलता है, क्योंकि उसको कोई तरशना ही नहीं है, कोई ले जाकर अपनी गुसाला में भी सुला देता है, तो माराजी कहते हैं, ठीक है, मैं यहीं अच्छा हूँ, कोई चाहत नहीं, कोई खाने की चाहत नहीं, कोई संसार की सुख सुप्धा की चाहत नहीं, क्यों? जो अनन्त सुख में ब्रमण कर रहा है उसको संसार के सुखों के क्या चाहत? इसलिए तो ही ब्रमधाम की ब्रमात्मा है जो अपने प्राणेशु रक्षरातीत को इस संसार में जाहिर कर दे कहां है प्रमात्मा, कैसा है प्रमात्मा, कैसे हम उसको पाएं स्वें मैं उसको अपने हिर्दे में बसाया हो और सारे संसार को बता दे कि संसार के लोगो तुम्हारे जीवन के एक एक पलमुलिवान है और यह मानवतल मिला है किवल प्रियतम पर ब्रह्म को पाने के लिए इसलिए संसार को सत्यमार्ग पर चलाने के लिए ज्यान की जूरत है उस ज्यान के अखंड प्रकास किया हो सकता है जिसकी ज्छलक मिलने के बाद अज्यानता कांदिकार मिठ जाता है आज राजमालों की तरह बड़े-बड़े मंदिरों की बनाने के हो सकता नहीं है, जान के मंदिरों को बनाइए, गंठी-गड़ियाल के मंदिरों से कोई लाप नहीं होगा, और जो भी मंदिर बने हैं, हर मंदिर से ज्ञान की चर्चक रहिए, यदि बानी का ज्यान फेलेगा सब सुंदर सेथ बैठ कर अपने हिर्दय में तो इतभी दंदन होगे और उतभी दंदन होगे जागनी कार्थी क्या होता है हमारे हिर्दय में धने की सुभा बिस जाए दुखाग गया कि चार सो बड़्स हो गए लगभा सोला सवार 30 से जोड़िये तो कितना समय होता है आज 2,078 की आसपास हो रहा है 400 साल से अधिक समय हो गया इस खेल में आई हुए हमारे पास 400 से अधिक मंदिरों के लिष्ट है लेकिन अधिकतर मंदिर ऐसे हैं जहां से कुछ भी ज्ञान का प्रकास नहीं होता है साल में एक बर भी तक हो जाती है टुटी फुटी कई तो मंदिर ऐसे हैं जहां भी तक भी सायद नहीं होती है और कहीं तीन दिन का कहीं दो दिन का वर्षी को से हो जाता है उसको भंडारा कहते है भंडारा जानते है किसको कहते है जिसमें खाया जाए ज्यानचर्चा सुनाएग, लोग नहीं आएंगे, सुन्दरसाथ भी नहीं आता है, और जब अखरी दिन होता है, तो भोजन का प्रसाथ पाने के लिए आते हैं, भोजन का प्रसाथ तो पच जाएगा, बहार निकल जाएगा, ज्यान का अखंड प्रसाथ आपकी आत्मा की जाएगा झाएगा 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 झाएग और इसके बाद क्या मिलेगा? मैंने जे कि ब्रहमान नष्ट होता है, ब्रहमान ले होता है, तो आपको क्या चत्य मिलेगी? ऐसी क्या चीज है, जो ब्रहमान के ले होने के बाद नहीं मिलनी है, सब कुछ मिल जएगा. अब परमधाम जाएंगे, तो राज जी मिल जाएंगे स्यमा जी मिल जाएंगे सभी सुन्दर साथ भी परमध्या में मिल जाएंगे यहां भी हैं लेकिर कोई पेचानता नहीं क्योंकि सबके रूपरन एक जैसे ہیں दो हाद दो पार सब शुन्दर साथ के हैं ब्रहम्षिष्टि की कोई विसेष्था नहीं है उसकी विसेष्था को कि इमान और इसके है यह वाणी दुबारा इस ब्रहमांद में नहीं आएगी ए तीन ब्रहमांद हुए जो अब ऐसे हुए नहोशी कब इन तीनों में ब्रहम्रिला भै ब्रज रासर जागने के ब्रच का ब्रहमान बित चुका है जागने के ब्रहमान चल रहा है अब दुबारा जागने के ब्रहमान नहीं बनेगा दुबारा अक्षरातीत परमधाम की इस ब्रहमानी को लेकर के नहीं है इसलिए अवसक्ता क्या है इस ब्रहमवानी का प्रकास पहलाई है रास से लेकर क्यामत तमत तक कि एक एक सब्दों में जो ज्यान का अम्रित भरा हुआ है, उसका रिस्पान कीजिए और सारे ब्रह्मान के लिए उसका दुआर खोल दीजिए, अज भागवत की किसा कहानियों से कुछ नहीं मिलने वाला है, कि सस्बिंद की एक अरब संतान थी, चितकृत की एक करूर और से बन गई, और नाक की छिक से इच्वाको कहां से पैदा हो सकता है, यह सारे किस्या कहानियां गपोडे लिखे हैं भागवत में, अब चितरकृत एक करूर रानियों से भीवा करते बिचारा, वो तो एक एक रानी से भीवा में चार-चार फेर लेगा, तो सूचिए कितना आत्मा को कुछ नहीं मिलना है, आपके लिए अक्षरतित परमधाम का ग्यान लेकर के आएं, नक से सिक्त की अपनी सुबा का बढ़न सागर सिंगार में किया है, और इस वाणी को 133 भासाओं में अनुबादित किया जा चुका है, जो वेब साइट पर उपलब्द है, जो सतर भासाओं में वे सुन सकते हैं, आप अपने एंडाइट फोन से, लाइप टाप से, कंपूर से, सब सुन सकते हैं, पूरी वाणी की सुन सकते हैं, गाड़ी में चलते जाएए, आप लगा दीचे अपने मुबाईल से, पूरी राज से लेकर किमत अमता की ठीका सुनिए, पूरी बितक किटी का सुनिए, एक-दो भासाओं में नहीं, जिस भासा में चाहिए, अरभी में सुनना हो, Gujarati में, Marathi में, Englishी में, Hindi में, French में, Russian में, जिसमें इक्षा हो, सत्तर भासाओं में आपको उपलब दे, ये राजी की असीम की, इस निये, धर्म क्या है इसको हमें समझना होगा बैभाव का प्रदर्शन धर्म नहीं है सिसों की बड़ी संख्या दिखाकर संख्या दिखाना बडपन नहीं है बडपन क्या है हमारे अंदर कितनी बिनमरता है हमारे अंदर कितनी सांती है हमारे अंदर कितना संदोस है यदि हमने राजी को अपने हिर्दे में बसा कर इन पांच संपदाओं को प्राप्त कर लिया इमान, इस्क, सुक्र, गरिवी और सब्र तो हम से बड़ा सोभा कि साली इस्टिस्टि में न कोई है और न कोई भूगा